नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे railway NTPC second phase के एग्जाम के सभी जितने भी शिफ्ट अभी तक हुए सात दिनों के अंदर 21 तारीख 16 से लेके 21 जनवरी के बीच में जितने भी शिफ्ट हुए हैं सभी के हम क्वेश्चन को यहाँ पे देखेंगे। लगभग 14 शिफ्ट के, ये 14 शिफ्ट या 12 शिफ्ट होंगे यहाँ पे, सॉरी 12 शिफ्ट के क्वेश्चन यहाँ पे है। 12 शिफ्ट में 480 क्वेश्चन होते हैं और 480 क्वेश्चन में से यहाँ पे आपको कम से कम 430 क्वेश्चन तो देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पे मैंने बहुत ज़्यादा कलेक्शन तैयार किया है क्वेश्चनों का, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो का आप अंत तक जरूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा और प्लीज़ लाइक करके और सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। चलिए सबसे पहले 16 जनवरी के 16 जनवरी 2021 होगा, सॉरी यहाँ पे मैंने यहाँ पे गलत लिखा है, 16 जनवरी 2021 के सभी 80 क्वेश्चन हम यहाँ देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो the hang the Hague में नीदरलैंड में है इसका हेडक्वार्टर। आगे देखिएगा, when did Mahatma Gandhi come become South Africa, मतलब महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से कब भारत वापस आए थे? तो 9 जनवरी 1915 को भारत वापस आए थे। अगला क्वेश्चन है हु गेव इनकलाब जिंदाबाद, तो आप लोग सभी को पता है मौलाना हर्षत हसरत मोहनी मोहानी, इन्होंने दिया था इनकलाब जिंदाबाद का स्लोगन। उसके बाद देखिए the rank of India in ease of doing business ranking 2020, तो इसके अनुसार इंडिया का रैंकिंग कितना है ईज ऑफ डूइंग में 63 है 190 देश में से। आगे देखिएगा father of green revolution in India, तो ग्रीन हरित क्रांति के पिता कौन है, हरित क्रांति के जनक कौन है, जनक कौन है भारत में? तो एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। उसके बाद देखिए which of the following organize which of the following is an input device, तो ये तो ऑप्शन के अनुसार आपको लगाना है। चंद्रयान वन को कब लॉन्च किया गया था? तो चंद्रयान वन को लॉन्च किया गया था 22 अक्टूबर 2008 को। Which of the following is essential part of the computer run करने के लिए तो ऑपरेटिंग सिस्टम हो सकता है कि ऑप्शन में होगा, सॉफ्टवेयर में पूछे तो। फॉर्मेशन ऑफ महाराष्ट्र महा, महाराष्ट्र एंड गुजरात, तो 1 मई 1960, मजदूर दिवस होता है 1 मई को, तो 1 मई 1960। आगे देखिएगा वन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आया जय जवान जय जय किसान, किसने दिया था ये स्लोगन? तो लाला लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। लौह पुरुष बोलते हैं, भारत के पहले गृह मंत्री थे ये। आगे देखिएगा पीएम ऑफ इंडिया इन 1977, 1977 में भारत का प्रधानमंत्री कौन था? तो इंदिरा गांधी थी, क्योंकि उस समय आपातकाल का सिचुएशन था और दो साल तक उनके जो शासनकाल को था उसको एक्सटेंड किया गया था। आगे देखिए यूएन यूएन डे, यू संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 13 से देखते हैं, order of Zayed, order of Zayed award किस कौन दे दिया था? तो यूनाइटेड अरब इमारात, शायद पीएम मोदी को मिला था ऑर्डर ऑफ जायद 2019 जायद।
इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो सभी को पता है जे जे थॉम्सन, उनका पूरा नाम है जोसेफ जॉन थॉम्सन। आगे देखिएगा, which of the following country does not share a boundary with, तो इंडिया होगा, मतलब कि कौन सा कंट्री इंडिया के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करता, अपनी सीमा को साझा नहीं करता है, तो ये ऑप्शन के अनुसार आपको लगाना था। मलेरिया किस मच्छर के काटने से होता है? तो सभी को पता है कि मादा एडा एनिफिलीज ये कुछ मच्छर होता है, देख लेते हैं सॉल्यूशन। मलेरिया एक संक्रमित मच्छर के काटने के कारण होता है। मलेरिया एक ऐसी बीमारी है जो संक्रमित मच्छर के मौजूद में परजीवी की वजह से होता है। यह रोग इतने छोटे होते हैं कि हम इन्हें देख नहीं सकते। मलेरिया बुखार प्लेस्मोडिया विवैक्स नामक वायरस के कारण होता है। आगे देखिएगा, कौन सा तत्व इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने करके ऋण आयन बनाता है? तो अधातु जो होता है ना, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके क्या बनाता है? ऋण आयन बनाता है। किस इलेक्ट्रॉन, किससे की इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे ज़्यादा होती है? तो क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है? सबसे ज़्यादा होती है क्लोरीन की। आगे देखिएगा, कौन सा कोशिका का कौन सा अंग अपशिष्ट पदार्थों को नष्ट करता है? तो लाइसोसोम, लाइसोसोम हो जाएगा, अपशिष्ट पदार्थों को नष्ट करता है। ठीक है, क्लोरीन की बंधुता क्या होती है? सबसे ज़्यादा होती है। आगे देखिएगा, मास्टर ग्लैंड ग्लैंड कौन सी होती है? तो पीयूष ग्रंथि को क्या कहा जाता है? मास्टर ग्लैंड कहा जाता है। Which acid is responsible for fizz, मतलब कोल्ड ड्रिंक में कौन सा एसिड होता है? तो कार्बोनिक एसिड होता है कोल्ड ड्रिंक में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया ये। फुल फॉर्म ऑफ टीसीपी बहुत बार पूछा जा रहा है, तो ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और आईपी का फुल फॉर्म होता है internet control protocol. In case of kidney failure which treatment is taken? तो डायलिसिस से किडनी फेल्योर के समय या किडनी ट्रांस मतलब किडनी को ही रिप्लेस कर दीजिए, दो ऑप्शन है, डायलिसिस या किडनी ट्रांसप्लांट। आगे देखिए, व्हाट इज डोमेन नेम? तो डोमेन नेम आपको पता होगा कि आप लोग देखते होंगे W W W dot Google dot com, तो गूगल जो हो गया वो डोमेन नेम हो गया। जैसे आप लोग का ईमेल आईडी जो होता होगा उसमें डॉट जीमेल लिखा रहता है ना, एट द रेट जीमेल, तो जीमेल क्या हो गया ना, वो डोमेन नेम हो गया। कंपनी का नाम को कह सकते हैं डोमेन नेम आप। रक्त का कौन सा भाग ऑक्सीजन को फेफड़े में से लेकर कोशिका तक पहुंचाता है? तो हीमोग्लोबिन हो जाएगा। Number of heart chamber in fish, तो फोर चैम्बर होता है फिश में। 1916 कांग्रेस अधिवेशन में किसने भाग लिया था? तो हिंदू मुस्लिम एकता, मुस्लिम लीग। ठीक है, उन्नीस सौ सोलह कांग्रेस अधिवेशन में किसने भाग लिया था? हिंदू मुस्लिम एकता, मुस्लिम लीग, इन दोनों ने शायद भाग लिया था। आगे देखिएगा, 1916 के कांग्रेस अधिवेशन में जिसको मोहम्मद अली जिन्ना ने शायद संपन्न नहीं होने दिया था, ठीक है, कंप्लीट मतलब ये, ये सक्सेस नहीं हो पाया था। रेडियो का संचालन इंडिया में, भारत में कब हुआ था? तो 1923 में हुआ था रेडियो का संचालन भारत में। अकबर ने गुजरात पर विजय प्राप्त करने के बाद क्या बनवाया था? तो बुलंद दरवाजा बनवाया था अकबर ने गुजरात पर विजय प्राप्त करने के बाद। कॉपर लाइटनिंग रॉड का आविष्कार किसने किया था? तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने सत्रह सौ बावन में किया था कॉपर लाइटनिंग कॉपर लाइटनिंग रॉड का आविष्कार बेंजे, बेंजामिन फ्रैंकलिन सत्रह सौ बावन।
केवलादेव घाना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में स्थित है। केवलादेव घाना पक्षी विहार राजस्थान। आगे, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र अधिकार पत्र पर 50 देशों के सिग्नेचर होने से हुई थी। मतलब ये पूछा गया है, संयुक्त राज्य की स्थापना पूछा गया, तो ये देख लीजिए 1945, शायद क्वेश्चन रिपीट कर दिया मैंने, दो बार दे दिया इसी क्वेश्चन को। अ, 2011 जनसंख्या, जन, जनसंख्या के अनुसार सबसे कम घनत्व वाला राज्य कौन था? तो कौन सा था? अरुणाचल प्रदेश। दिल्ली को भारत की राजधानी कब बनाया गया था? तो 1911 में, 1911 या 12 जो ऑप्शन में दिया हो उसको लगा दीजिएगा। कृषि उन्नति योजना का संबंध पौधों की सुरक्षा रणनीति के संबंध में विशेष रूप से अच्छे कृषि तकनीक को बढ़ावा देना है। Why I am Hindu book written by किसने लिखा था? तो why I am Hindu Shashi Tharoor ने लिखा था। आगे देखिए, जूलो जनजाति कहाँ की जनजाति है? तो दक्षिण अफ्रीका की जनजाति है जूलो जनजाति। संविधान संशोधन, संविधान संशोधन कौन से आर्टिकल के कारण होता है? तो 368 के कारण होता है, आर्टिकल 368 है। गुरु रा-, गुरु रामदास हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो अमृतसर में स्थित है गुरु रामदास हवाई अड्डा। आगे देखिएगा, भारत में पहली बार रेलवे का संचालन कब से शुरू हुआ था? तो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को मुंबई के बोरी, बोरी बंदर स्टेशन से थाने के बीच में, ठीक है, जिसको छत्रपति शिवाजी टर्मिनल के नाम से भी जाना जाता है। आगे देखिए, राष्ट्रीय स्वच्छता स्वच्छ ग्रामीण मिशन कब शुरू की गई थी? तो 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ ग्रामीण मिशन की शुरुआत की गई थी। Which one is insulator? Insulator से ये क्वेश्चन पूछा गया, इंसुलेटर कौन सा होता है? ऑप्शन के अनुसार आप बता पाएंगे इस क्वेश्चन का आंसर। आगे, भारत में सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? तो इंदौर हो जाएगा। कांग्रेस के पहले भारतीय अध्यक्ष कौन थे? तो वोमेश चंद्र बनर्जी हो जाएगा। 2008 में इसरो के अध्यक्ष कौन थे? तो जी माधवन नारायण ना, नायर हो जाएगा, जी माधवन नायर। चंद्रमा का सबसे बड़ा अंतरिक्ष यान कौन सा भेजा गया था? तो लूना 9। अ, मतलब ये क्वेश्चन मैंने गलत बोल दिया। चंद्रमा पर सबसे पहला अंतरिक्ष यान जो भेजा गया था जिसमें इंसान नहीं थे, लूना 9, और जिसमें इंसान भेजे गए थे, मानव भेजे गए थे, वो था अपोलो 11। Who is the UNICEF goodwill ambassador 2018? तो ये याद रखिएगा मिली बॉबी ब्राउन, ठीक है, बहुत फेमस नाम है। बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना कब हुई थी? तो 1770 में हुई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे भी पूछा जाएगा। चंपारण सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने की थी। अ, रसिया के राष्ट्रपति का नाम क्या था? तो ब-, पुतिन है, पता है आप लोग को। आगे, रुपए का चिन्ह कब आया था? तो उदय कुमार ने शायद दिया था 2010 में।
भारत के पहले कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन थे? तो गुलजारी लाल नंदा कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे, मतलब किसी का जिम्मेदारी इन्होंने संभाला था, शायद नेहरू जी का डेथ हो गया था, उसके बाद इनको बनाया गया था गुलजारी गुलजारी लाल नंदा को। नासा और several several partners announce that they have renamed a key ocean observation on observation satellite on which scientist name. तो इसका नाम रखा गया है सेंटिनल सिक्स के नाम पे, ठीक है। साइंटिस्ट का नाम देख लीजिएगा, सैटेलाइट का नाम मैंने बता दिया, इसका नाम रखा गया है सेंटिनल सिक्स का नाम रखा गया है माइकल पेरिलिच, ठीक है, नाम देख लीजिएगा आप लोग, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और उसके बाद देखिएगा केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो राजस्थान में है। क्ले डैम मिट्टी का बांध कहाँ पे है? तो केरल के बानासुर सागर बांध पर है। आगे देखिएगा, उस बांध का नाम है बानापुर सागर बांध, केरल में है। स्वेज नहर कहाँ पे स्थित है? तो मिस्र के उन, मिस्र में 1956 में इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीयकरण कब हुआ था। नाइन उन्नीस सौ पंद्रह में Gandhi ji come to India in which state, कहाँ पे आए थे 1915 में गांधी जी? साउथ अफ्रीका से जब लौटे होंगे कहाँ पे आए थे? तो अपोलो, अपोलो बंदर इन मुंबई, मतलब अप, यहाँ मुंबई में आए थे, ये आप लोग को याद रखना है। उसके बाद who gave the Nobel prize for electronics in 2006, तो 2006 में नोबेल प्राइज किसको मिला इलेक्ट्रॉनिक्स में? जॉन बार्डेन को मिला, बार्डिन। आगे देखिएगा, who discover the sparkling of light, तो सन ग्लिटर, सन ग्लिटर। उसके बाद who is known by name the hunter, तो द हंटर के नाम से किसे जाना जाता है? तो जूलिया लेह, ठीक है, नाम याद रखिएगा। आगे which which process which process cell repair our body, मतलब जो कोशिका हमारे शरीर में जो नष्ट हो जाते हैं या खराब हो जाते हैं उनको किस प्रक्रिया के द्वारा हमारा शरीर दोबारा से उन्हें रिकवर करता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। आगे देखिएगा, which of the following is not part of the system, which of the following मतलब कंप्यूटर सिस्टम का इनमें से कौन सा पार्ट नहीं है, तो ये ऑप्शन आप बताएंगे। Which of the following is not part of CPU, इन दोनों में से कोई एक ही क्वेश्चन आया है, 62 या 63 में से कोई एक ही क्वेश्चन आया हुआ है। आगे देखिए, उत्तरा उत्तराखंड का तलवार नृत्य का नाम क्या है? तो छलिया नृत्य बोला जाता है तलवार नृत्य को। महात्मा गांधी अफ्रीका से आने के बाद किस विश्वविद्यालय में आए थे? बहुत बार रिपीट किया जा रहा है, बीएचयू में आए थे महात्मा गांधी। आगे देखिएगा, भारत का पहला रंगीन फिल्म कौन था? तो किसान कन्या, किसान कन्या 1937 में आई थी पहला रंगीन फिल्म भारत का। कौन सा देश भारत के साथ है भूमि सीमा साझा नहीं करता है? तो कौन सा देश साझा नहीं करता है? श्रीलंका। ये पड़ोसी तो है बट समुद्री रास्ते से। आगे देखिएगा, आगे है 2016 पैरा ओलंपिक में किस पुरुष से खिलाड़ी ने भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता? तो देवेंद्र झझरिया। आगे देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन मानवता मानवता स्वर्ग तक स्वर्ग तक पहुंचाने के लिए नहीं बल्कि उसे नर्क नर्क से बचाने के लिए हुआ। तो ये किसने बोला था? तो ये बोला था डेगे हैमर सोल्ड ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे वाले शिफ्ट में भी रिपीट किया जा सकता है। 2011, 2000, 2021 टोक्यो ओलंपिक में मसाल रिले की शुरुआत कहाँ से की गई? तो फुकुशिमा, फुकुशिमा प्रांत से, J village village national training centre से। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, फुकुशिमा प्रांत बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये कौन सा है? J village national training centre, ये भी ऑप्शन में आपको दे सकता है। बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस देश के सहयोग से हुई थी? आप लोग सभी को पता है, रसिया के सहयोग से हुई थी बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना। शायद दूसरी पंचवर्षीय योजना में इसकी स्थापना की गई थी, दूसरी या तीसरी, मुझे लगता है जहां तक दूसरी होगा। आगे देखिए, आगे भारत में सबसे लंबी तीसरी हो सकता है क्योंकि प-, पहला पंचवर्षीय योजना चला था उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन, छप्पन से इकसठ और इकसठ से छियासठ, उसी बीच में बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना हुई थी। भारत में सबसे लंबी, सबसे लंबी यात्रा करने वाली ट्रेन का नाम क्या है? तो डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक एक ट्रेन चलती है जिसका नाम है Vivek express. What is the spreadsheet? तो एक्सेल को क्या बोला जाता है? स्प्रेडशीट बोला जाता है। ठीक है, आगे देखिए, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण का शुरुआत, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण का शुभारंभ किस वर्ष हुआ था? तो 2 अक्टूबर 2014 को हुआ था। मानव अधिकार आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को मानव आयोग की स्थापना की गई थी। इनमें से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? तो ये ऑप्शन के हिसाब से आप बनाएंगे। इनमें से कौन सी फिल्म में कभी भी ऑस्कर के लिए नामित नहीं हुई है? तो कर्मा जो है ना, मतलब ऑप्शन के अनुसार जो होगा कर्मा ऑस्कर के लिए कभी नामित नहीं हुई है। इस बार जो फिल्म को भेजा गया, नॉमिनेट किया गया भारत की तरफ से, उस फिल्म का नाम है जल किट्टू, जल जलुकिट्टू। ठीक है, आगे देखिए, When was a national health mission launch? तो नेशनल हेल्थ मिशन कब लॉन्च किया गया था? तो 2005 में नेशनल हेल्थ मिशन को लॉन्च किया गया था। ठीक है, आगे देखिए, आगे पूछा गया आपसे, यहाँ देखिएगा एनटीपीसी, यहाँ देखिएगा एनटीपीसी सत्रह जून, सत्रह जनवरी, सत्रह जनवरी 2021 होगा यहाँ पे, सत्रह जनवरी 2021 का ये क्वेश्चन है। ठीक है, देखिएगा, which organisation regulate global health summit? तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, हेल्थ से रिलेटेड कुछ भी समिट होगा तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन मतलब डब्ल्यू एच ओ जेनेवा। आगे देखिए, इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो इंस्टाग्राम सर्च इंजन नहीं है। भारत की पहली महिला लोकसभा स्पीकर कौन है? तो मीरा कुमार है। इलेक्ट्रिक के करंट को किसमें मापा जाता है? तो एम्पियर में मापा जाता है। भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो शरद अरविंद बोबडे हैं। उसके बाद सैंतालीसवें है ये, तो ये भी पूछा जा सकता है। रंजन गोगोई को इन्होंने, रंजन गोगोई के बाद है, छियालीसवें रंजन गोगोई थे, सैंतालीसवें ये है रंजन गोगोई। कहाँ से है? तो आप लोगों को पता होगा असम से है। उसके बाद यूज ऑफ वोल्ट मीटर, तो वोल्टेज को मेजरमेंट करने के लिए, वोल्टेज को मापने के लिए वोल्ट मीटर का इस्तेमाल किया जाता है। Headquarter of UNO New York city हो जाएगा, New York city. First Robot human Sophia हो जाएगा। मोतियों का शहर किसे बोला जाता है? हैदराबाद को बोला जाता है। उज्ज्वला योजना 2019 तक 5 करोड़ परिवारों, विशेषकर गरीबी, गरीबी रेखा से नीचे रहे रही महिलाओं को रियायती एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखती है। आगे देखिए, आर्टिकल 72 किससे संबंधित है? क्षमा आदि की और कुछ मामलों में दंडादेश, निलंबन, परि, परिहार या लघुकरण की राष्ट्रपति की शक्ति से। आगे देखिए, मोहन चौधरी की खोज के वक्त भारतीय पुरातत्व के मुखिया कौन थे? तो रखाल दास बनर्जी थे, जो कि 1921 हो जाएगा इसका आंसर। चंद्रयान 2 को कब लॉन्च किया गया? तो 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया। What is Giffen goods? Giffen goods हो जाएगा नॉन लग्जरी प्रोडक्ट हो जाएगा। भारत का सबसे लंबा राज्य मार्ग कौन सा हो जाएगा? एन एच फोर्टी फोर हो जाएगा। Chemical formula of plaster of Paris कौन सा हो जाएगा? C A C A C A S O four H two O, calcium sulphate hemihydrate. आगे देखिए, स्टार्टअप इंडिया स्कीम 2016 हो जाएगा। सिंधु नदी सभ्यता की खोज किसने की थी? तो राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। उसके बाद where is the headquarter of national United Nation national United Nation University? तो टोक्यो जापान में इसका हेडक्वार्टर यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी का। उसके बाद पूछा गया आपसे, यूनेस्को ने 2011 में किस वन्य जीव अभ्यारण्य को शामिल किया था? ये क्वेश्चन पूछा गया आपसे। उसके बाद G S L V mark three से एक क्वेश्चन पूछा गया कि ये जी एस एल वी से एक क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। तो ये एक लॉन्च व्हीकल है, geo synchronous satellite launch vehicle, satellite को लॉन्च किया जाता है इससे, ठीक है। इसी से चंद्रयान 2 को भी लॉन्च किया गया। आगे देखिए, हाँ आगे देखिएगा, इसे छोटा इसका नाम शायद पूछा गया था, तो फैट एलिफेंट के नाम से इसको इसको जाना जाता है, ठीक है, फैट एलिफेंट। आगे देखिए, who gave who gave a population growth theory? Population growth theory किसने दिया था? तो पॉपुलेशन ग्रोथ थ्योरी दिया था थॉमस रॉबर्ट माल्थस ने दिया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मधुबनी चित्रकला का संबंध बिहार से है। कंप्यूटर डिवाइस से डेटा ट्रांसफर किसकी मदद से होता है? तो यूएसबी की मदद से होता है। रॉजर फेडरर और मार्टिना हिंगिस का संबंध किस देश के साथ है? तो स्विट्जरलैंड के साथ है। नौकरी के लिए समान अवसर की समानता की समानता का अधिकार किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 16 में है। असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो 2020 और 1915 और 24 से 2020 में तो ये हुआ था असहयोग आंदोलन, और खिलाफत आंदोलन 1915 से 24 के बीच में हुआ था। पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पे है? तो एमपी में है। Who is the writer of India the future is now? Shashi Tharoor हो जाएगा। अमाशय में कौन सा एसिड बनता है? तो एच सी एल बनता है। Who is the founder of Blue Origin हो जाएगा, जेफ बेजोस हो जाएगा। सबसे हल्की गैस कौन सी है? तो हाइड्रोजन हो जाएगा। 2012 से 18 के बीच में कितने बाघ मारे गए? तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। अभी बाघों की संख्या शायद 2916 है, ये भी पूछा जा सकता है। आगे देखिए, full form of F O F A O food and agriculture organisation, जिसका हेडक्वार्टर रोम में है, ये भी पूछा जा सकता है आपसे। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा यहाँ पे policy platform on biodiversity economics service है, कहाँ पे होता है? तो ये होता है I P E I P B E S से। आगे देखिएगा, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, योजना का उद्देश्य युवाओं को उद्योग से जुड़ी ट्रेनिंग देना ताकि उनकी रोजगार पाने में मदद हो सके। युवाओं को ट्रेनिंग, ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फी नहीं देना होगा, फ्री में उनको स्किल डेवलपमेंट कोर्स था ये। आगे देखिएगा, कौन था? प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। प्राथमिक रंग कौन कौन से हैं? तो लाल, नीला और पीला प्राथमिक रंग कहलाते हैं, मतलब प्राइमरी कलर कहलाते हैं। लोकसभा का पहला चुनाव कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था। भारत के खेल मंत्री कौन है? तो किरण रिजिजू है। उसके बाद इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच कब युद्ध हुआ था? तो पानीपत का पहला युद्ध हुआ था 21 से अप्रैल 1526 को। और बाबर ने कुल भारत में 5 बार आक्रमण किया था। पहला आक्रमण 1919 में किया, नहीं 1919 नहीं, मैंने गलत बोला, 1519 में किया था, ठीक है। आगे 1556 में पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था और 1761 में शायद तीसरा हुआ था पानीपत का। आगे देखिए, बाघा बॉर्डर कहाँ स्थित है? तो पंजाब में स्थित है। अमेजन, अमेजन, अमे, अमेजन के सी ई कौन है? तो सी ई ओ जेफ बेजोस, सभी को पता है। Satellite sat C one thirty C I thirty one satellite के लिए एक क्वेश्चन पूछा गया। वेयर इज बोल्ड लाइन? तो एम एस वर्ड ऑफिस ये सब में यूज किया जाता है बोल्ड लाइन को। 2018 में कौन सा राज्य कॉफ़ी उत्पादन में प्रथम है? तो कर्नाटका भारत में। विश्व में पूछा जाएगा तो ब्राजील। रक्त में प्लाज्मा का क्या काम होता है? तो शरीर में कार्बन का परिवहन, कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन रक्त के प्लाज्मा द्वारा ही होता है। आगे देखिएगा, हस्तिनापुर की खुदाई कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पचास बावन में हुई थी हस्तिनापुर की खुदाई। रसिया के एस फोर हंड्रेड मिसाइल के विरोध में अमेरिका ने कौन सा मिसाइल निकाला? तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया। कैसे मेमोरी, मेमोरी कहाँ स्टोर होता है? तो रैम में मेमोर होता है, रैम में स्टोर होता है।
इनसेट वन बी कब लॉन्च हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरासी में लॉन्च हुआ था। इनमें से कौन सा विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर आधारित है? नहीं है, तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया। उसके बाद फलों को, फलों में कौन सा संकरा पाई जाए, सक, सकरा पाई जाती है, मतलब शुगर पाया जाता है, तो फ्रुक्टोज पाया जाता है। ये आसान क्वेश्चन है। आगे देखिए, गूगल के संस्थापक कौन है? तो लैरी पेज और सर्गी, सर्गी ब्रिन। आगे देखिएगा, every eye wash, eye wash acid का नाम क्या है? तो जिसको आँख, आँख को किस एसिड के माध्यम से धोते हैं? तो बोरिक एसिड के माध्यम से धोते हैं। आगे देखिए, इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो सर्च इंजन ऑप्शन के हिसाब से बताइएगा आप। जनसंख्या का सिद्धांत किसने दिया था? माल्थस ने दिया था। लगातार पांच बार यूएस ओपन जीतने वाले खिलाड़ी कौन थे? तो रॉजर फेडरर थे। उसके बाद where is the variable, where is a variable, where is a variable, variable energy cyclo, cyclotron centre Kolkata हो जाएगा। उन्नीस सौ चौवालीस से अड़तालीस तक है। आ, क्या लिखा है? A S I, A S I लिखा है कि महानिदेशक कौन थे? तो मॉर्टिमर व्हीलर। आगे देखिएगा, स्टार्टअप इंडिया स्कीम किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो सूक्ष्म लघु और मध्य उद्यम के मंत्रालय के अंतर्गत है। निर्यात को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने निर्यात ऐप लॉन्च किया है। इनमें से कौन सा हड़प्पा से संबंधित नहीं है? ये भी पूछा गया है। यूनेस्को में शामिल होने वाला ग्यारहवीं बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? तो कंजीर, कंजन, कंचनजंगा हो जाएगा। स्वेज नहर किन दो नगरों, सागरों को जोड़ता है? तो लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ता है। उसके बाद 2019 में कॉफ़ी उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम पे है? तो कर्नाटका हो जाएगा। उसके बाद रॉयल किला दुर्गापुर भिलाई बोकारो कौन सा स्टील प्लांट है? तो ये भी पूछा गया आपसे। मुंबई में रैयतवारी व्यवस्था कब शुरू की गई थी? तो 1819 में शुरू की गई थी मुंबई में रैयतवारी व्यवस्था। कार्गो सेवा किससे संबंधित है? तो आमतौर पर वाणिज्य लाभ के लिए जहाज, विमान, ट्रेन। और वाणिज्य लाभ के लिए, कमर्शियल प्रॉफिट के लिए ट्रक द्वारा जो माल होते हैं, उत्पादन होते हैं को परिवहन करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए, आधुनिक समय में परिवहन के लिए बहुत लंबे माल को ढोने वाले इंटर मॉडल कनेक्टर का उपयोग किया जाता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। आगे देखिएगा, भारत की नवीनतम वलित पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो आप लोगों को पता है कि हिमालय है जो टेक्टोनिक प्लेट के टकराने से बनी है। आगे देखिएगा, इनमें से किस के द्वारा इंटरनेट से डाटा ट्रांसफर किया जाता है? तो ईमेल के द्वारा किया जाता है ऐसा। उसके बाद प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में सही क्या है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम आ, कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट है, जिप्सम भी बोला जाता है। C A S O four one by two H two O या टू एच टू ओ होता है को हज़ार से उन्नीस सौ सेल्सियस तक गर्म किया जाए तो जलांश या तीन चौथाई भाग निकल जाता है और परिणाम से प्लास्टर ऑफ पेरिस बन जाता है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हो गया chemical formula, one by two H two O होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जिप्सम का होता है टू एच टू ओ होता है, तो दोनों में अंतर है। आगे उस पौधे का नाम बताएँ जिसके, जिसके कांटे को छूने से खुजली होती है, तो कनेर, कनेर के पौधे को अगर छूते हैं ना तो उसके कांटे से खुजली होती है। आगे देखिए लोकपाल क्या होता है, तो लोकपाल के बारे में पूछा गया, तो यहाँ देख लीजिएगा कुशासन, अनुचित, अनुचित लाभ पहुंचाने या भ्रष्टाचार से संबंधित मामले जो किसी मंत्री या केंद्र या राज्य सरकार के सचिव को अनुमोदित से कई, अनुमोदित से की गई प्रशासनिक कार्रवाई के खिलाफ में पीड़ित व्यक्ति द्वारा लिखित शिकायतें किए जाने या स्वतः संज्ञान लेते हुए जांच करता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया आपसे। आगे, आगे पूछा गया कि R, R R B N T P C, ये देख रहे हैं आप R R B N T P C कब का, 18 तारीख का, ठीक है। अभी हमने 16 देख लिया, 17 देख लिया, अब 18 तारीख देखते हैं। यहाँ पूछा गया आपसे longest rail network in which state, तो भारत में सबसे लंबा रेल नेटवर्क कौन से राज्य में है, तो महाराष्ट्र, राजस्थान और यूपी में। आगे देखिए which state are connected by golden triangle, तो लखनऊ, आगरा, दिल्ली होगा, लखनऊ, आगरा, जयपुर होना चाहिए मुझे लगता है। आगे देखिए which railway line parallel to Arabian Sea, तो कोंकण रेलवे जो है ना समानांतर है किसके, अरेबियन सी के, ठीक है। आ, आगे देखिएगा वन क्वेश्चन पूछा गया वेस्टर्न घाट बिटवीन मुंबई और पुणे से, ये क्वेश्चन पूछा गया। कूना किस देश की करेंसी है, तो कूना जो है क्रोएशिया की करेंसी है। क्रोएशिया फीफा वर्ल्ड कप जो कि रसिया में हुआ था, मॉस्को में हुआ था, आ, उसके फाइनल तक पहुंचा था, बट फ्रांस जीत गया था। पहली बार क्रोएशिया फाइनल खेला था, इसलिए यहाँ से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को आगे वाले शिफ्ट में भी मिल जाएंगे। आगे देखिएगा food digestive system in series में इसको अरेंज करना है, तो सबसे पहले इंजेक्शन होता है, फिर इजेक्शन होता है, फिर डाइजेशन होता है। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा who wrote test of my life, तो आप लोगों को पता है कि 2011 का जब वर्ल्ड कप हुआ था तो उसके बाद युवराज सिंह को कैंसर हो गया था, तो कैंसर हो गया था तो कैंसर से किस तरह फाइट करके उन्होंने जो फिर से क्रिकेट खेलना स्टार्ट किया था, उस पर एक किताब लिखा उन्होंने, टेस्ट ऑफ माई लाइफ, तो युवराज सिंह इसके लेखक हो जाएंगे टेस्ट ऑफ माई लाइफ के। आगे देखिए, आगे है what is the seal of a seal on Harappan civilization. Harappan civilization पे जो ये होता था, क्या बोलते थे, मतलब सिक्का होता था, उस पर किसका चिन्ह बना होता था, क्या निशान होता था, तो एक सींग वाला जो होता था ना जानवर, एक सींग वाला जानवर, आपने मोहनजोदारो जो ऋतिक के, ऋतिक का फिल्म आया था, ऋतिक का फिल्म आया था, उसमें आपने देखा होगा जो वहाँ के राजा थे वो एक सींग वाले कुछ टोपी पहना करते थे, कैप पहना करते थे, ठीक है ना। तो वही आप लोग याद रखिएगा, वहाँ से क्वेश्चन पूछा गया। संयुक्त बैठक के लिए, संयुक्त बैठक के, के लिए संयुक्त बैठक जो होता है, कंबाइंड बैठक होता है, राज्यसभा संसद में कितने सदन होते हैं? Upper house, lower house. Upper house, upper house क्या होता है? अपर हाउस होता है राज्यसभा, लोअर हाउस होता है लोकसभा। इन दोनों का जब एक साथ बैठक बुलाया जाएगा तो उसको क्या बोला जाएगा? संयुक्त बैठक होता है। ऐसे इन दोनों का अलग-अलग बैठक होता है, बट क्या कर सकता है राष्ट्रपति अपने सहमति के अनुसार इन दोनों का बैठक एक साथ है, आयोजित करवा सकता है और उसका जो, जो अध्यक्षता करेगा वो कौन करेगा? राष्ट्रपति करता है। ठीक है, आगे देखिए, President can nominate member from, जो प्रेसिडेंट क्या करता है, नॉमिनेट करता है कुछ मेंबर को, उसको क्या बोला जाता है? लोकसभा में दो मेंबर होते हैं, राज्यसभा में बारह मेंबर होते हैं, तो उनको क्या बोला जाता है? एंग्लो इंडियन बोला जाता है। ठीक है, एंग्लो इंडियन ये पूछा जाता है। आगे देखिएगा, Who gave the geography, father of geography पूछा गया, ज्योग्राफी के पिता कौन है? तो इरे, इरेटोस्थनीज। ठीक है, याद रखिएगा, दो तीन बार पूछा गया इस क्वेश्चन को। आगे देखिए, हॉर्नबिल फेस्टिवल कौन से कौन से राज्य का फेस्टिवल है? हॉर्नबिल फेस्टिवल, तो हॉर्नबिल कहाँ का है? तो हॉर्नबिल नागालैंड का है। आगे देखिए, MNREGA started in which year? तो सात सितंबर, सितंबर 2005 को मनरेगा को शुरू किया गया था। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आंदोलन से एक क्वेश्चन पूछा गया, आ, ये किसके लिए है? तो जो भारत में सेक्स रेशियो है उसको सुधारने के लिए, इसका तो पर्पस यही है। बट यहाँ देख लीजिए क्या लिखा हुआ है सॉल्यूशन में, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय, परिवार कल्याण मंत्रालय एवं मानव संसाधन विकास की मिली जुली एक सरकारी योजना है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जिसका उद्देश्य भारत में लड़कियों के लिए जागरूकता, जागरूकता पैदा करने और कल्याणकारी सेवा को शुरू करना है। ठीक है, आगे देखिए, Rio climate exchange programme was held in which year? तो ब्राजील हो जाएगा, तेरह जून, तीन जून से, तीन जून उन्नीस सौ बानवे तक। आगे देखिए, रियो क्लाइमेट एक्सचेंज ब्राजील में हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। आगे देखिए, यही क्वेश्चन पूछा गया था उन्नीस सौ बानवे वाला, इसको मैं कर देता हूँ रेड। ठीक है, आगे देखिए, आगे है स्टडी ऑफ पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो हिंदी में बोलेंगे पक्षी विज्ञान, इंग्लिश में क्या बोलेंगे? ऑर्थियोनोलॉजी। आगे देखिए, हो सकता है ऑप्शन में यही आपको दिया हो। आगे देखिए, चंपारण मोमेंट ईयर कौन से ईयर में हुआ था? तो 1917 में हुआ था चंपारण सत्याग्रह। आगे देखिएगा, Indian National Congress session president, तो अंबिका चरण मंजुमदार हो जाएगा इसका आंसर। उसके बाद Red Fort of Agra built by, Agra का जो लाल किला है वो किसने बनवाया था? तो अकबर ने बनवाया था। शाहजहां का जो बनवाया था लाल किला वो दिल्ली वाला बनवाया था। दिल्ली में जो मोती मस्जिद है वो औरंगजेब बनवाया था, और जो आगरा में जो मोती मस्जिद है वो शाहजहां बनवाया था। मोती मस्जिद कहाँ पे है? लाल किला के अंदर में है। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आगे देखिए, आगे आपसे पूछा गया which of the following is a national organisation, तो ऑप्शन के हिसाब से ही आप बता सकते हैं कि इनमें से कौन सा नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। फर्स्ट अर्थ है, यहाँ अर्थ लिखना था, फर्स्ट अर्थ समिट, पहला अर्थ समिट कौन होस्ट किया था? तो उन्नीस सौ बानवे रियो में, ठीक है ना। आगे देखिए, आगे देखिएगा फुल फॉर्म ऑफ कोबोल बहुत बार पूछा जा रहा है, तो कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अभी के हिसाब से, ठीक है, ये हर बार पूछा जा रहा है। आगे, राजस्थान का लोक नृत्य कौन है? घूमर है। सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट कहाँ पे है? तो ये है कोलकाता में। सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट कहाँ पे है? कोलकाता में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखिएगा, यूएनओ, यूएनओ को मैं कैपिटल में लिख देता हूँ, यूएनओ, यूएनओ के शांति नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? मतलब यूएनओ को, संयुक्त राष्ट्र संघ को शांति के लिए नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? तो 2001 ऑप्शन में होगा तो भी सही है, उन्नीस सौ अंठानवे भी सही होगा और 1950 भी सही होगा, ठीक है। तो 2001, उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ पचास, तीनों में से कोई भी ऑप्शन होगा तो सही होगा। आगे देखिएगा, और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इस क्वेश्चन को घुमा के अब पूछा जा सकता है, मतलब दूसरा ईयर दिया जा सकता है। आगे देखिए, यूएनओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो सभी को पता है एंटोनियो गुटेरेस। आगे देखिएगा, नाटो इलेक्शन में नाटो, सॉरी यहाँ नोटा है, English में लिखूंगा ना तो समझ में आएगा, NOTA, none of, none of these होता है शायद। आगे देखिए, नोटा इलेक्शन में कब शुरू की गई थी? तो 2014 में पहली बार भारत में शुरू की गई थी नोटा का इस्तेमाल को। शिलोंग, चंडीगढ़, कानपुर, गांधीनगर में से कौन सा अलग है? तो ये जो गांधीनगर आप देख रहे हैं ना, ये राजधानी है गुजरात की, तो इसलिए इसको अलग कर दिया हमने। आगे देखिएगा, शिलोंग, चंडीगढ़, कानपुर, तो गांधीनगर इसका आंसर होगा। शिलोंग भी मुझे लगता है कि राजधानी है शायद, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। आगे देखिएगा, स्पेन का कौन सा खिलाड़ी क्ले कोर्ट का सर्वश्रेष्ठ है? तो रफेल नडाल जो है ना, क्ले कोर्ट में, क्ले कोर्ट मतलब मिट्टी का जो कोर्ट होता है, टेनिस का जो कोर्ट होता है उसके लिए, ये शायद होता है फ्रेंच ओपन में। आगे देखिएगा, अधातु की क्या विशेषता नहीं है? तो अधातु क्या होता है? सुचालक नहीं होता है, उसमें से करंट पास नहीं होता अधातु में से, ठीक है। आगे देखिए, इनमें से कौन से एक ही अधातु है, जो अधातु ग्रेफाइट है ना, उसमें से करंट पास होता है, बाकी किसी में से नहीं होता है। इनमें से कौन से वैज्ञानिक के, इनमें से कौन से वैज्ञानिक का, का योगदान परमाणु संयंत्र में नहीं है? तो ये ऑप्शन के हिसाब से आप बता सकते हैं। विटीकल्चर का संबंध है अंगूर की खेती से शायद, और ये महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा होती है, प्रथम स्थान है महाराष्ट्र का विटीकल्चर में। 2018 तक भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा था? तो गोरखपुर था 2018 में सबसे लंबा प्लेटफॉर्म, अभी भी है शायद। नीति आयोग किस स्थान पर लाया गया? तो नीति आयोग जो लाया गया प्लानिंग कमीशन के स्थान पर लाया गया, जिसको हिंदी में आप योजना आयोग बोलेंगे। 2015 में नीति आयोग पहली बार आया था। आगे देखिए, इंडिका के लेखक कौन है? मेगास्थनीज जो है हो जाएंगे ना, इंडिका के लेखक है। रक्त का हमारे शरीर में क्या काम होता है? तो दिमाग तक सूचना पहुंचाना रक्त का हमारे शरीर में काम होता है। भारत में कौन सा लोहा उद्योग का सबसे बड़ा है? तो लोहा उद्योग भिलाई हो जाएगा सबसे, मतलब ये मैंने लिखा है इंक्रीजिंग ऑर्डर में, मतलब इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग होगा। सबसे लम, सबसे लॉन्ग मतलब सबसे बड़ा जो है ना वो भिलाई है, उसके बाद दुर्गापुर है, उसके बाद रॉयल किला है, उसके बाद बोकारो है, उसके बाद इसको है। उसके बाद पहला देश कौन सा है जिसने समलैंगिकता को वैध घोषित किया? तो नीदरलैंड पहला देश है जिसने 2001 में ऐसा किया था। ताइवान, उसके बाद दूसरा एशिया में पहला नंबर पे है, उसके बाद क्रोएशिया शायद ऑप्शन में दिया था, क्रोएशिया अभी हाल में किया होगा तो इसलिए ऑप्शन में दिया हुआ था क्रोएशिया। देखिए क्रोएशिया से दो क्वेश्चन पूछा गया, एक करेंसी का क्वेश्चन पूछा गया, एक ये क्वेश्चन पूछा गया, और भी पूछा जा सकता है प्रधानमंत्री, प्रेसिडेंट, राजधानी, ये सब भी पूछा जा सकता है। किसकी कमी से बौनापन होता है? तो वो यह समस्या अनुवांशिकता की कमी से होता है। आगे देखिएगा, इनमें से कौन सा वॉइस असिस्टेंस नहीं है? तो यह ऑप्शन के हिसाब से आप बता सकते हैं। भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा स्वच्छता के लिए कौन सा अभियान चलाया गया? तो स्वच्छ भारत अभियान। कोई वस्तु बिना मुद्रा की खरीदी जाए तो उसे क्या कहा जाता है? तो वस्तु विनिमय कहा जाएगा। हड़प्पा सभ्यता में सबसे पहले किस स्थान की खोज की गई थी? तो कार्बन सी फोर्टीन की खोज की गई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है, सी फोर्टीन की खोज की गई थी। और विलक्षण पद्धति द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता की सर तिथि तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व मानी जाती है और लगभग तीन हज़ार साल या ऐसे ही कुछ पुराना है ये। उसके बाद सिंधु सभ्यता की खोज राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। आगे देखिए, सल्फाइड को ऑक्सीजन की उपस्थिति में गर्म करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? रोस्टिंग कहा जाता है। आगे देखिए, भारत में भारत में पूर्व स्कॉटलैंड किसे कहा जाता है? पूर्व का स्कॉटलैंड तो पूर्वोत्तर की सात बहन में से एक मेघालय की राजधानी शिलोंग के उत्तर पूर्व के सबसे खूबसूरत स्थानों में से एक है। मेघालय देश की सबसे छोटे राज्यों में से एक है, खासी जनजाति का मूल इलाका है। ठीक है, देख लीजिएगा ये किसको बोला जाता है? शिलोंग। शिलोंग को बोला जाता है क्या? पूर्व का स्कॉटलैंड बोला जाता है। ठीक है, शिलोंग को पूर्व का स्कॉटलैंड बोला जाता है। ठीक है, आगे देखिए, आगे देखिएगा, भारत में भारत के अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन थे। ऑक्सीजन का वाहन वाहन कर वाहन फेफड़े में कौन करता है? तो आर्टीरियल ब्लड, धमनीय रुधिर, ये रुधिर। आगे देखिए, मणिपुर मणिपुर की किस खिलाड़ी को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया? तो मैरी कॉम जो है ना मणिपुर से संबंधित है और ये बॉक्सिंग करती हैं। आगे देखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला जज कौन थी, थी कौन सी थी? फातिमा बीबी 1989।
ठीक है, आगे देखिए, 2014 में किस योजना के तहत बैंक खाते खुलवाए गए थे? तो पीएम जनधन योजना के तहत बैंक खाते खुलवाए गए थे। आगे देखिए, पीछे की ओर उड़ने वाली पक्षी का नाम क्या है? हमिंग बर्ड है, जिसे गुंजन पक्षी के नाम से जाना जाता है। आगे देखिए, इनमें से कौन सा कंप्यूटर से अलग है? तो ऑप्शन के हिसाब से आप बता सकते हैं इसको। 1998 में परमाणु परीक्षण किस स्थान पर हुआ था? पोखरण में हुआ था। इनमें से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? तो ये भी ऑप्शन से आप बताएंगे। उसके बाद देखिएगा, इनमें से कौन सा कंप्यूटर एंटीवायरस नहीं है? तो ये भी ऑप्शन के हिसाब से बताएंगे। वनों की कटाई, वनों की कटाई का मुख्य कारण क्या है? तो ये भी क्वेश्चन है, वनों की कटाई का मुख्य कारण जनसंख्या में वृद्धि भी हो सकता है और भी काफ़ी ज़्यादा रीजन है, शहरीकरण भी हो सकता है। ठीक है, ये ऑप्शन के हिसाब से ही आप बता सकते हो। आगे, अल बदरूनी, अल बदरूनी किसके शासनकाल में आया था? तो मोहम्मद गजनी, महमूद गजनी होगा इसका आंसर। आगे देखिएगा, किस शासनकाल में भारत आया था। आगे देखिएगा आप, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है शायद। देखिए क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत का सुनहरा गोल्डन ट्रायंगल टूर जो सबसे प्रसिद्ध भारतीय शहरों को मिलाकर बना है गोल्डन ट्रायंगल टूर, कौन-कौन से शहर इसमें शामिल है? तो दिल्ली, आगरा, जयपुर। ये पह-, पहले भी क्वेश्चन था। ठीक है, आगे देखिए, त्रिकोण रेल सड़क है और वायु के माध्यम से इसकी आसान पहुंच है। ठीक है, आगे देखिएगा, आगे देखिएगा, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? तो 19 अप्रैल 1917 को हुआ था। 2018 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड किसको दिया गया था? तो मीराबाई चानू और विराट कोहली को दिया गया था। और इस बार, आ, रोहित शर्मा को भी दिया गया क्रिकेटर में, और भी है रानी रामपाल भी है। आगे देखिएगा, भारत की पहली मेट्रो रेल कहाँ चलाई गई थी? तो कोलकाता में चलाई गई थी भारत की पहली मेट्रो रेल, ये पूछा गया। इडुक्की बांध किस नदी पे स्थित है? तो पेरियार नदी पे स्थित है इडुक्की बांध। यूनाइटेड किंगडम वर्ष दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी में पहली बार ग्लासगो कोप 26 की मेजबानी करेगा। ठीक है, तो ये पूछा गया कोप 26 की मेजबानी कौन करेगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। भारत का पहला वायसराय कौन है? तो लॉर्ड कैनिंग हो जाएगा। कौन सी मिसाइल सतह से सतह वार करती है? तो पृथ्वी मिसाइल सतह से सतह वार करती है। विधान परिषद का निर्माण किस आर्टिकल के तहत हुआ है? तो, अ, आर्टिकल 169, 171 के तहत है। 169 आंसर होगा इसका। ठीक है, 169। आगे देखिए, आगे पूछा गया आपसे किस आर्टिकल के तहत सुप्रीम कोर्ट में रिट, रिट, रिट याचिका, यहाँ ध्यान दीजिएगा, रिट याचिका दायर की जा सकती है? तो आर्टिकल 32 हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। आर्टिकल 32 इंपॉर्टेंट है। आगे देखिएगा, विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पे है? तो ये है अफ्रीका की जेमन, ए, जेमम्बेजी नदी। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए, बैडमिंटन 2020 चैंपियन डेनमार्क के विक्टर एक्सेल ने ऑल इंडिया, ऑल इंग्लैंड 2020 पुरुष एक-, एकल, पुरुष एकल ट्रॉफी जीता। बैडमिंटन का 2020 कौन जीता? तो आपको याद रखना है कि डेनमार्क का विक्टर एक्सेल ने। आगे देखिए, दुनिया का सबसे ज़्यादा फी लेने वाली, पैसा लेने वाली अभिनेत्री का नाम क्या है? तो सोफिया वेरगारा। इसका ये जो है ना, ये अभिनेत्री सबसे ज़्यादा पैसा लेती है दुनिया में। आगे देखिएगा, ग्रोथ हार्मोन किस ग्रंथि द्वारा स्रावित होती है? तो पीयूषिका ग्रंथि के द्वारा स्रावित होती है ग्रोथ हार्मोन। बोडो जनजाति का संबंध किस राज्य के साथ है? तो असम के साथ है बोडो जनजाति का संबंध असम के साथ। एशिया में, एशिया में सबसे, सबसे बड़ा बस स्टैंड कौन सा है? तो चेन्नई मो, मोफील्ड से बस टर्मिनल। ठीक है, आगे देखिए, आगे देखिएगा, स्वप्न वासवदत्तम महाकवि, महाकवि भास से लिखे, महाकवि भास के द्वारा। ठीक है, ये पूछा जा सकता है। आगे देखिएगा, हार्ड डिस्क से किसी, हार्ड डिस्क किस मेमोरी का एक उदाहरण है? तो नॉन वोलाटाइल मेमोरी का एक उदाहरण है, क्योंकि हार्ड डिस्क को सेकेंडरी मेमोरी भी बोला जाता है, जिसमें डेटा परमानेंटली स्टोर होता है। इसको परमानेंटली, परमानेंट मेमोरी भी बोल सकते हैं हार्ड डिस्क को। आगे देखिए, इनमें से कौन सा उपग्रह नहीं है? तो M S L V. M S L V क्या है? एक उपग्रह नहीं है। किसी विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है? तो चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है। एक पेटाबाइट किसके बराबर होता है? तो दस सौ चौबीस से टेन टू टी यही टीबी हो गया, मतलब ये पूछा गया था दस सौ चौबीस टीबी पूछा गया था। ठीक है, सबसे पहले आप लोग को आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आगे देखिए, दुनिया में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो चीन हो जाएगा। ठीक है, सबसे ज़्यादा उत्पादक देश चीन है, शायद दूसरे नंबर पे भारत आया, आता है। क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसमें ग्लोबल वार्मिंग हो रहे जलवायु परिवर्तन को रोक, रोकने के लिए बनाया गया है। इस संधि में शामिल देशों को ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए प्रतिबद्ध करती है। आगे देखिएगा, पानी की कठोरता को दूर करने के लिए क्या किया जाता है? तो धवन सोडा का यूज किया जाता है पानी की कठोरता को दूर करने के लिए। विश्व वैधानिक संपदा का संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय। गूगल की मूल कंपनी का नाम क्या है? तो अल्फाबेट की, अल्फाबेट है, जिसकी स्थापना 2015 में हुई थी। सी एल आई का फुल फॉर्म क्या होता है ये पूछा गया था आपसे। सी एल आई का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो इसका आंसर जो हो जाएगा कमांड लाइन इंटरफेस, या फिर आप अगर ये भी ऑप्शन में दिया होगा तो ये भी सही है। इकोनॉमिक्स के टर्म में कैश काटास्ट्रोफिक लॉस इंडेक्स, देख लीजिएगा क्या लिखा हुआ है। आगे देखिए, कौन सा ग्रैंड स्लैम क्ले कोर्ट पे खेला जाता है? तो ये मैंने बता दिया आप लोग को, फ्रेंच ओपन जो होता है ना, मिट्टी के बने कोर्ट पर खेला जाता है, क्ले कोर्ट उसको बोलते हैं। मिट्टी का जो कोर्ट बनाया जाता है उसको बोला जाता है क्ले कोर्ट। जैसे पिच जो होता है वो मिट्टी का बना होता है, तो वैसे ही एक कोर्ट बनाया जाता है जिसपे हम लोग टेनिस खेलते हैं, लॉन टेनिस खेलते हैं। ठीक है, आगे देखिए, भारत सरकार की सेल, भारत सरकार की सेल में कितनी हिस्सेदारी है? तो भारत सरकार की सेल में कितनी हिस्सेदारी है? पैंतीस पचहत्तर परसेंट हिस्सेदारी है भारत सरकार की।
आगे संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त, संयुक्त राष्ट्रीय चैंपियनशिप अर्थ पुरस्कार 2018 किसने किसे दिया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। आगे देखिए, चंद्रगुप्त दो की पुत्री का नाम क्या है? तो प्रभाव, प्रभावती गुप्त, ठीक है। तो ये भी पूछा गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। 1974 परमाणु परीक्षण के समय परमाणु आयोग के प्रमुख कौन थे? तो 1974 जो पोखरण परीक्षण हुआ था उस समय परमाणु आयोग के प्रमुख कौन थे? तो डॉक्टर राजा रमना। आगे देखिए, जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद ब्रिटिश सरकार ने किस आयोग की का गठन किया था? तो डिसऑर्डर इंक्वायरी कमेटी या फिर हंटर कमेटी भी ऑप्शन में दिया होगा तो सही है, दोनों आंसर सही होगा। आगे देखिए, आगे देखिएगा, ई वे बिल, ई वे बिल का संबंध किसके साथ है? तो ट्रांसपोर्ट के साथ है ई वे बिल का संबंध। आगे देखिए, रक्त किस प्रकार का ऊतक है? तो रक्त संयोजी ऊतक है। आगे देखिएगा, which is known as dry ice, dry ice किसको बोला जाता है? तो सी ओ टू को बोला जाता है, सूखा मतलब ड्राई आइस बोला जाता है। Who discover neutron? तो 1932 में कौन है? जेम्स चैडविक किया था न्यूट्रॉन का डिस्कवरी। मध्य कान की सबसे छोटी हड्डी क्या है? तो स्टेपिज है मध्य कान की सबसे छोटी हड्डी। आगे देखिए, रक्त में प्रतिस्कंदन कौन सा होता है? तो हेपरिन होता है रक्त में प्रतिस्कंदन। चट्टान की ध्वनि की एसआई मात्रक की किसके नाम पर दिया गया? तो हेनरी हर्ट्ज के नाम पर दिया गया ध्वनि का एसआई मात्रक है। चट्टानों में दरार का पता लगाने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो अल्ट्रासाउंड का उपयोग किया जाता है। इनमें से कौन सा शॉर्टकट की फाइल को कॉपी करने के लिए किया जाता है? तो कंट्रोल प्लस में सी फाइल को कॉपी करता है। आगे देखिएगा, कबड्डी में कितने प्लेयर होते हैं? तो कबड्डी में सात प्लेयर होते हैं। चंद्रयान वन को मंजूरी कब दी थी? तो 2003-2008 में मंजूरी दिया गया था चंद्रयान वन को। भारत में कौन सी एयरपोर्ट को सौर ऊर्जा से संचालित किया गया है? तो कोची को। उसके बाद संविधान के भाग तीन में क्या शामिल है? तो मौलिक अधिकार शामिल है। उसके बाद कांजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो असम में स्थित है कांजीरंगा नेशनल पार्क है। रेगुलर मिट्टी किस मिट्टी को कहते हैं? तो काली मिट्टी को कहा जाता है रेगुलर मिट्टी। उसके बाद where is the headquarter of WIPO? WIPO का हेडक्वार्टर कहाँ पे? तो जेनेवा में है, जो कि स्विट्जरलैंड में है। उसके बाद देखिएगा, मेंडलीफ की आवर्त सारणी को किसने संशोधित किया था? तो मोस्ले ने संशोधित किया था। उसके बाद वर्ष उन्नीस सौ सतासी में यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल घोषित किया। महान चोल मंदिर का निर्माण चोल साम्राज्य के राजाओं द्वारा किया गया था। यह पूरे दक्षिण भारत और पड़ोसी द्वीपों से बना हुआ है। वर्ष उन्नीस सौ सतासी में यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल घोषित किया। ऑडियो, ऑडियो फाइल का एक्सटेंशन नेम क्या होता है? तो ऑडियो फाइल का एक्सटेंशन नेम ऑप्शन के हिसाब से आप लगाइएगा। कौन सा नेता ने कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझौता को पूरी तरह तोड़ दिया था? तो मोहम्मद अली जिन्ना ने। उसके बाद तराजू के बर्तन सबसे पहले कहाँ इस्तेमाल किए गए थे? तो कालीबंगा में किए गए थे। Member of parliament, parliament Lok Sabha, नहीं, member of parliament Lok area development scheme M P L A D का फुल फॉर्म पूछा गया आपसे, ये फुल फॉर्म है।
ठीक है, ये क्या है, फुल फॉर्म है। आगे देखिए, आगे है, आगे पूछा गया साहित्य के क्षेत्र में पद्म भूषण किस पुरस्कार किसे दिया गया? तो छन्नूलाल मिश्रा को दिया गया। आगे देखिएगा, बॉक्साइट किस जिले में सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो उड़ीसा में पाया जाता है। उड़ीसा का भी जिला का नाम पूछा है यहाँ पे। आगे देखिएगा, 2005 में किस योजना के तहत स्वास्थ्य संबंधी कार्ड बनाए गए थे? तो जननी सुरक्षा योजना, जननी सुरक्षा योजना राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आगे भी पूछा जा सकता है। इनमें से किस योजना के लिए वृद्ध वृद्धों के लिए पेंशन स्कीम चलाया गया था? तो प्रधानमंत्री वृद्धाजन योजना, P M V V Y, Indira Gandhi मातृत्व सहयोग योजना, दोनों पेंशन से रिलेटेड है, दो जो ऑप्शन होगा उस वही सही आंसर होगा। आगे देखिए, दो हज़ार, दो हज़ार अठारह के राष्ट्रमंडल खेल के लिए बॉक्स, बॉक्स, बॉक्सिंग में किसको गोल्ड मेडल दिया गया था? तो विकास कृष्ण यादव को गोल्ड मेडल दिया गया था। 100 दिन की गारंटी काम के तहत कौन सा योजना है? तो मनरेगा है। आगे देखिए, सबसे ज़्यादा अभ्रक कहाँ मिलता है? तो आंध्र प्रदेश और राजस्थान में मिलता है। लॉर्ड डलहौजी ने भूमि हड़प के लिए कौन सी नीति अपनाई थी? तो व्याप, व्याप, व्यापगत सिद्धांत या हड़प नीति, जिसको कहा जाएगा डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। ठीक है, तो ये मतलब क्या होता था, अगर किसी का वारिस नहीं हो तो उसकी ज़मीन कौन ले लेगा? ब्रिटिश से गवर्नमेंट ले लेगा। आगे देखिएगा, 2020 का ऑस्कर बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड किसने दिए, किसे दिया गया? तो रेने जेलवेगर को दिया गया। ठीक है, फिल्म कौन सा? जूडी। आगे देखिएगा, चूने के पानी में किसी, यदि किसी सी, चूने के पानी में सी ओ टू मिलाते हैं तो क्या बनता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट बनता है। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे देखिएगा आप, आ, इसको मैं अंडरलाइन कर लेता हूँ। आगे देखिएगा, आगे जो है 20 जनवरी, 20 जनवरी शिफ्ट 1 और शिफ्ट 2 के क्वेश्चन यहाँ देखने को मिलेंगे। ठीक है, अभी 20 जनवरी हो गए के बाद 21 जनवरी भी बचा हुआ है। आगे देखिए, आईपीएल 2020 में ऑरेंज कैप किसको दिया गया? तो के राहुल को दिया गया और रबाडा को शायद पर्पल कैप दिया गया था। श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? तो गोताबाया राजपक्षे है, गोत, गोतबाया राजपक्षे, और महिंदा राजपक्षे वहाँ के प्रधानमंत्री है। जो विद्या देवी भंडारी, भंडारी जो है नेपाल की है और केपी ओली जो है नेपाल के प्रधानमंत्री है। आगे देखिएगा, विद्या देवी भंडारी कौन है? राष्ट्रपति है नेपाल की। आगे देखिएगा, शेख हसीना कहाँ की है? बांग्लादेश की है। और हमीद अंसारी जो है ना, शायद हमीद अंसारी है बांग्लादेश का राष्ट्रपति। आगे देखिएगा, भारत सरकार ने किस योजना के तहत फ्री एलपीजी, फ्री एलपीजी फ्री एलपीजी वितरण किया? तो उज्ज्वला योजना के तहत किया था। नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो नीति आयोग के सीईओ कौन है? अमिताभ कांत। और पहले सीईओ पूछेगा तो श्री सिंधु श्री खुल्लर, याद रखिएगा, ये भी पूछा गया है क्वेश्चन, इसलिए मैंने दोनों दोनों को रखा है। अब वर्तमान के अमिताभ कांत है और उस समय के खुल्लर, याद रखिएगा। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमो सेपियंस किसने दिया था? तो कार्ल लीनियस ने दिया था, ये इंपॉर्टेंट है। आगे देखिएगा, गिर नेशनल पार्क कहाँ पे है? गुजरात में है। और उसके बाद टकला मकान, टकला मकान मरुस्थल कहाँ पे है? तो चीन मंगोलिया में है। ग्रहों की चाल के का नियम किसने दिया था? तो केपलर ने दिया था। उसके बाद अंटार्कटिक, अंटार्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर को कौन जोड़ता है? तो बोरिंग, बेरिंग जल, बेरिंग जल संधि के माध्यम से ये दोनों आपस में जुड़ते हैं, अंटार्कटिक और प्रशांत महासागर, बेरिंग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए, गेटवे ऑफ इंडिया का डिजाइन किसने किया था? जॉर्ज विटेट ने किया था। गेटवे ऑफ इंडिया से दो तीन क्वेश्चन में पूछे गए अलग अलग शिफ्ट में। विश्व चावल रिसर्च कहाँ पे है? मतलब इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? तो फिलीपींस में है, ठीक है। कहाँ पे फिलीपींस में? तो लॉस बानोस में स्थित है, ठीक है, चावल का अनुसंधान संस्था अंतर्राष्ट्रीय। आगे देखिए, इनमें से किसने किसे 2020 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? तो जॉर्ज फर्नांडिस। अलग अलग नाम है, देख लीजिएगा, बहुत किसी को दिया गया, ऑप्शन के हिसाब से आपको लगाना होगा। आगे देखिए, कंप्यूटर में सी लैंग्वेज जो है, सी लैंग्वेज है वो किसने खोजी थी? तो डेनिस रिची ने खोजी थी। दक्षिण अफ्रीका के में महात्मा महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या है? तो अनिवार्य साधन हो जाएगा। राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है? तो एनी बेसेंट है। 2020 में आरबीआई के गवर्नर कौन है? तो शशिकांत दास है। 2007 का नोबेल पुरस्कार शांति में किसको दिया गया? तो ये भी पूछा गया, इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए, नीति निर्देशक सिद्धांत को किस संविधान के संशोधन में जोड़ा गया? तो बयालीसवां संविधान संशोधन। इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक है राजेंद्र प्रसाद ने की, राजेंद्र प्रसाद ने की, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा लिखी गई है इंडिया डिवाइडेड, मतलब लेखक का नाम पूछा गया तो आप लोगों को पता होगा। नेशनल पेमेंट सिस्टम यानी एनपीएसए एक सरकारी रिटायरमेंट सेविंग स्कीम है जिसे केंद्र सरकार ने 1 जनवरी 2004 को लॉन्च किया। इस तारीख के बाद ज्वाइन करने वाले सभी कर्मचारियों के लिए यह योजना अनिवार्य होगा। साल 2009 के बाद योजना में प्राइवेट प्राइवेट सेक्टर के काम करने वाले लोगों के लिए भी खोल दिया जाएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछा गया आपसे। आगे देखिए, आगे आपसे पूछा गया है कि लोकल एरिया नेटवर्क एक कंप्यूटर नेटवर्क है जो कि घर, कार्य, कार्यालय अथवा स्कूल या हवाई हवाई अड्डा जैसे भवनों के छोटे समूह के लिए लघु भौतिक क्षेत्र को आवृत्ति करता है। आगे देखिए, गल्फ स्ट्रीम कहाँ से निकलती है? तो मैक्सिको की खाड़ी से निकलती है। भारत के कुल कितने न्यूक्लियर प्लांट है? तो भारत में 22 न्यूक्लियर प्लांट है। ब्रिक्स के कितने सदस्य हैं? तो ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका। आगे देखिए, विश्व में सर्वाधिक कॉफ़ी कहाँ होती है? तो ब्राज़ील में होती है। जनधन योजना कब लॉन्च किया गया था? तो 28 अगस्त 2014 को। त्रिएक का नियम किसने दिया था? तो डोबरेनर ने दिया था। इनमें से किस वैज्ञानिक का संबंध परमाणु के साथ है? तो जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने का। आगे देखिए, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पे है? तो लियोन्स फ्रांस में है। हाइड्रोजन की पावर को किसमें मेजर करते हैं? तो पीएच स्केल से मेजर करते हैं। आगे देखिएगा, चंद्रकांता का लेखक कौन है? तो दो तीन बार पूछा गया तो देवकी, देवकी नंदन खत्री, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ, देवकी नंदन खत्री बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए, मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से। जब कोई नदी पहाड़ से उतर के चारों तरफ बहने लगती है तो उसे क्या कहते हैं? तो ये भी क्वेश्चन एक पूछा गया है। बनिहाल दर्रा कहाँ पे? तो जम्मू कश्मीर में है, दर्रा से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। आगे देखिए, अहमद लाहौरी ने क्या बनवाया था? तो ताजमहल बनवाया था। ताजमहल का जो कलाकार थे वही थे। आगे देखिएगा, डिजाइन बनाया था इन्होंने अहमद लाहौरी ने। गिरफ्तारी के विरोध में कौन सी रिटर्न सुप्रीम कोर्ट ने जारी की थी? तो बंदी प्रशंसा जारी की थी। लक्षद्वीप में कौन सी भाषा सबसे ज़्यादा बोली जाती है? तो मलयालम बोली जाती है लक्षद्वीप में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा। उसके बाद आपसे पूछा गया कि यूएनईपी, यूएनईपी का इंडिया में हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो न्यू दिल्ली में होगा, ऐसे भी आप लगा सकते हैं। गांधी जी जब 1915-16 में, 14 जनवरी 1916 में आ, पहली बार भाषण दिए थे, किससे यूनिवर्सिटी में दिए थे? तो बनारस यूनिवर्सिटी में दिए थे पहली बार भाषण गांधी जी। उसके बाद कैल्शियम ऑक्साइड का दूसरा नाम क्या है? तो क्विक लाइम है, ठीक है। आगे, यक्षगान कहाँ का नृत्य है? तो कर्नाटक का नृत्य है। 2020 में किस, कितने नेशनल हाईवे बनाने का लक्ष्य है? तो 23 नेशनल, नेशनल हाईवे बनाने का लक्ष्य है। Who give a law of conservation of mass? तो एंटोनियो लोविएजर सत्रह सौ उन्यासी हो जाएगा। महात्मा गांधी ने कौन सा किताब लिखा हुआ है? तो महात्मा गांधी ने जिसमें भारत कहे के बारे में बताया, हिंद स्वराज्य लिखा है। उसके बाद 2019 में इसरो ने एक साथ 28 उपग्रह कहाँ छोड़ा था? तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में। कौन सा जेट सैटेलाइट इंडिया द्वारा 2019 में लॉन्च किया गया था? तो जी सैट थर्टी वन। खिलौना मूर्ति बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किया जाता है। अब अगला अगर हम देखें जीके का सेट है तो ये 21 से जनवरी 2021 का सेट यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। और पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि 2024 समर ओलंपिक है, समर ओलंपिक 2024 से किसने होस्ट किया था? तो पेरिस ने होस्ट किया था। फर्स्ट यूएन सेक्रेटरी जनरल देखिएगा ट्राइगेब ली ने के दिया हुआ था, मतलब ये थे first UN secretary general Trygve Lie. आगे देखिए, the greatest, greatest the largest gland of human body, तो लीवर होता है। सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? लीवर होती है। उसके बाद which of the following is not RBI governor, तो ये ऑप्शन के हिसाब से आपको लगाना है। उसके बाद नेशनल पॉल्यूशन डे कब होता है? तो 22 दिसंबर को होता है, नेशनल पॉल्यूशन डे होता है। Rabindranath Tagore not a Nobel prize, नहीं got a Nobel prize कब मिला था? तो उनकी पुस्तक गीतांजलि के लिए, उनका उपन्यास जो था गीतांजलि के लिए लिटरेचर में 1913 में उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो इससे क्वेश्चन पूछा गया, नोबेल पुरस्कार 1930 से जो वेंकट रमन को मिला था, तो इस पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। Which of the following is present in eight schedule of Indian constitution, मतलब कितने भाषा है आठवीं अनुसूची सूची के अनुसार भारतीय संविधान में, तो 22 लैंग्वेज को शामिल किया गया है। आगे देखिएगा, एबॉलिशमेंट ऑफ टाइटल इन आर्टिकल, तो ये आर्टिकल 18 हो गया। उसके बाद फर्स्ट फाइव ईयर प्लान कब आया था? तो 9 जुलाई 1951 को आया था। उसके बाद second highest peak of Himalaya कौन सा है? के टू और गुडविन ऑस्टिन, जो भी ऑप्शन में हो। आगे देखिए, आगे है पंचायती राज्य फर्स्ट स्टार्टेड इन, पंचायती राज्य सबसे पहले कहाँ पे स्टार्ट हुआ था? नागौर में स्टार्ट हुआ था, मुझे लगता है ये शायद महाराष्ट्र में। Which of the following state does not share a boundary with Nepal, तो झारखंड नेपाल के साथ अपनी बाउंड्री शेयर नहीं करता, ऑप्शन के अनुसार झारखंड ही होगा इसका सही answer. Red data book is for, red data book के किसके लिए होता है? तो ये मैं आगे भी आपको डिस्कस करूंगा, अभी फिलहाल इसको हटाते हैं। इस क्वेश्चन को रिपीट कर दिया मैंने, तो इस क्वेश्चन को यहाँ से मैं डिलीट करता हूँ। आगे देखिए, which of the following is operating system, तो ये ऑप्शन के अनुसार आप बता सकते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है कि यूजर और इंटर, यूजर और सिस्टम के बीच इंटरफेस करवाता है, ठीक है, जैसे विंडोज हो गया, एंड्रॉयड हो गया, ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम है। Mysore Maharaja palace, Mysore Maharaja palace was built by which dynasty, तो उड, उड, वे, उड, उदय, देख लीजिएगा क्या लिखा है, उदयर। आगे देखिएगा, who will host cricket world cup 2023, मतलब जो 50 ओवर का जो विश्व कप होने वाला है क्रिकेट का 2023 में, वो कहाँ पे होगा? तो इंडिया में होगा। आगे पूछा गया थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर, तीसरा एंग्लो मैसूर का जो युद्ध हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? तो 1790 से लेके 92 के बीच में हुआ था, 2 साल तक। कुवत उल इस्लाम जो मस्जिद है वो कौन बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक बनवाया था। ग्रे जो भूरी क्रांति, ग्रे क्रांति, ग्रे ग्रे जो क्रांति हुई थी वो किसके लिए हुई थी? फर्टिलाइजर के लिए हुई थी। आगे देखिए, who who convert assembly language into machine language, मतलब असेंबलर जो होता है ना वो असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, और जो कंपाइलर होता है वो क्या करता है, हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में, मतलब मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, ठीक है। कंपाइलर इंटरप्रिटेटर भी सेम काम करता है, और कंपाइलर इंटरप्रिटेटर में डिफरेंस क्या होता है, जो कंपाइलर होता है वो क्या करेगा कि एक साथ पूरे प्रोग्राम को चेक करेगा, मतलब जो भी आपने प्रोग्राम लिखा है एक साथ चेक करेगा, बता देगा कितनी गलती है। बट इंटरप्रिटेटर क्या करेगा, एक एक लाइन को चेक करेगा, बताएगा इस लाइन में ये गलती है तो इस लाइन में ये गलती है, ऐसे करके एक एक लाइन, लाइन को चेक करके बताता है वो। आगे देखिए, Who gave, ये हो गया। क्विट इंडिया किसने शुरू किया था? तो महात्मा गांधी ने। एसआई यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस, प्रतिरोध का एसआई यूनिट क्या होता है? तो ओम होता है। आगे देखिएगा, the longest bone of human body femur होता है। उसके बाद आगे अगर हम बात करें, एक क्वेश्चन पूछा गया नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी से पूछा गया, how many part, how many part of a part are there in constitution, तो यहाँ पे हो जाएगा 22 हो जाएगा, 22 भागों में संविधान को डिवाइड किया गया, बांटा गया। What is the chemical formula of ester, तो केमिकल फार्मूला ऑफ एस्टर क्या होता है? सी डबल ओ, कुछ इस तरह से होता है। आगे देखिएगा, mid day meal in which ministry? HRD ministry. North east state until 1960 है, एक क्वेश्चन पूछा गया। उसके बाद 1960 तक कितने नॉर्थ ईस्ट स्टेट थे भारत में, ये पूछा गया है। आगे देखिएगा, आगे पूछा गया आपसे कि स्कॉच इंडियन मैन टाइटल 2019 में किसको मिला, इसका आंसर अगर किसी को पता होगा तो बताइएगा। Which organisation to control human reproduction, इसका भी आंसर मुझे नहीं पता। आगे देखिएगा, ओल्डेस्ट ऑर्गेनाइजेशन ऑप्शन के अनुसार क्या हो जाएगा? आईएलओ हो जाएगा, जिसकी स्थापना 1919 में की गई थी। ठीक है, तो ये सबसे पुराना हो जाएगा संस्था आईएलओ, लेबर ऑर्गेनाइजेशन है। आगे देखिएगा, इंटरनेशनल लेबर लेबर ऑर्गेनाइजेशन। आगे देखिएगा, विच प्लांट यूज यूरेनियम दो सौ तीस तैंतीस से, एक क्वेश्चन ये पूछा गया, यूरेनियम 233 कौन सा प्लांट यूज करता है। लिक्विड इन रूम टेम्परेचर कौन होता है? मरकरी। मरकरी रूम टेम्परेचर पे क्या हो जाता है? लिक्विड हो जाता है। एक लोक नृत्य से पूछा गया था, लोक नृत्य का नाम यहाँ भेजा नहीं गया, तो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया। मेन कंस्ट्रक्शन ऑफ सीपीयू, तो पता है आपको एएलयू होता है, कंट्रोल यूनिट होता है, तो ये दोनों तो मेन पार्ट होते ही सीपीयू के, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा कि सीपीयू का मेन कंस्ट्रक्शन कैसा होता है। आगे पूछा गया, भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में राजकीय भाषा वर्णित होती है, मतलब जो राजकीय भाषा के बारे में किस आर्टिकल में बताया गया, तो आर्टिकल 343। पंचायती राज्य की शुरुआत कहाँ से की गई थी, तो नागौर जिले में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। Which of the following is non volatile memory, तो परमानेंट मेमोरी हो जाएगा, नॉन वोलाटाइल मेमोरी, जैसे हार्ड डिस्क हो गया, जिसमें डेटा हमेशा के लिए स्टोर हो जाता है, परमानेंटली स्टोर हो जाता है। इनमें से कौन सा आरबीआई के गवर्नर नहीं है, तो ये ऑप्शन के हिसाब से आप बता सकते हैं। हमारे शरीर से नाइट्रोजन युक्त पदार्थ को कौन अलग करता है, तो नेफ्रॉन करता है। कौन सा बैंक 1955 में मिलाकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बना था, तो इंपीरियल बैंक को state of bank of India को में कन्वर्ट किया गया था 1955 में। आगे देखिए, विद्युत द्वारा किस धातु, किसी धातु पे चढ़ाई जाने वाली परत की जो परत चढ़ाया जाता है किसी धातु पे, तो उस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, तो विद्युतता, विद्युत लेपन या इलेक्ट्रो प्लेट, प्लेटिंग। आगे देखिए, कौन सा शासक कुतुब मीनार के बगल में अलाई मस्जिद बनवाना चाहता था? तो अलाउद्दीन खिलजी बनवाना चाहता था कुतुब मीनार के बगल में अलाई मस्जिद। कोपा अमेरिका फुटबॉल 2019 के विजेता कौन है? तो ब्राजील है कोपा अमेरिका फुटबॉल 2019 का विजेता। कंप्यूटर में असेंबली लैंग्वेज ये दो बार रिपीट हो रहा है, इसको पहले मैंने बता दिया था। आगे देखिएगा, विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो 1944 में हुई थी। इसके बाद भारत में एल्बर्ट बेल किस वायसराय के काल में आया था? एल्बर्ट बिल, यहाँ देखिएगा एल्बर्ट बिल होगा ये, ये गलत मैंने लिखा है, यहाँ बेल नहीं होना चाहिए, बिल होना चाहिए, ठीक है। किस वायसराय के काल में आया था? तो लॉर्ड रिपन के काल में आया था एल्बर्ट बिल। आगे देखिएगा, आगे पूछा गया कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने 6 फरवरी 2019 को फ्रेंच गुआना में के स्पेस सेंटर से भारत के 40वें संचार उपग्रह जी सैट थर्टी वन का सफल परीक्षण लॉन्च किया था, सफलतापूर्वक लॉन्च किया था। 2536 किलो वजनी जी सैट थर्टी वन उपग्रह चालीसवां उपग्रह था। तो ये आपसे पूछा गया था कि हाल ही में भारत ने कौन सा सैटेलाइट को लॉन्च किया 2019 के अनुसार, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। आगे देखिएगा, ये कैसा उपग्रह है? तो संचार उपग्रह है, ये भी आपको याद रखना है क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। आगे देखिएगा, विलुप्त प्रजाति को किस बुक में रखा जाता है? तो रेड डेटा में रखा जाता है विलुप्त प्रजाति को। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विलुप्त प्रजाति को रेड डेटा के में रखा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ की पुस्तिका के अनुसार भारत में गंभीर रूप से विलुप्त प्रजातियों के पौधे और जानवरों की 132 प्रजातियों को सूचीबद्ध किया गया। तो ये भी याद रखिएगा, टोटल कितने सूची में? 132 प्रजाति है, जो कि इम्पोर्टेंट है। आगे देखिए, आगे पूछा गया कि राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करते? तो जो मुख्यमंत्री होता है उसकी नियुक्ति नहीं करते ऑप्शन के अनुसार, क्योंकि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है। आगे देखिएगा, गवर्नर करता है। संपत्ति के अधिकार को किस संविधान संशोधन के द्वारा संविधान से हटा दिया गया? तो उन्नीस सौ छिहत्तर चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया गया है, ठीक है। आगे देखिए, दिल्ली के कुतुब मीनार के समीप कौन सा मस्जिद है? तो कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, ठीक है, तो ये भी पूछा गया है। पीली क्रांति का संबंध है तिलहन के साथ है। उसके बाद पीली नदी किस अन्य नाम से जाना जाता है? हाँ, वांगोहो के नाम से जाना जाता है। डी एल एल का फुल फॉर्म पूछा गया, डी डी एल का full form data definition language, ये पूछा गया। आगे देखिए, मुंशी प्रेमचंद का जो वास्तविक नाम था वो क्या था? तो धनपत राय श्रीवास्तव मुंशी प्रेमचंद्र का रियल नाम था। आगे देखिए, ट्रेन 18 को किस नाम से जाना जाता है? तो वंदे भारत एक्सप्रेस है, और ये दो रूट में चलता है, एक वाराणसी से लेकर दिल्ली तक और एक दिल्ली से लेकर कटरा तक, वैष्णो देवी, माता वैष्णो देवी तक चलता है। आगे देखिएगा, अल हिलाल, अल हिलाल अखबार का प्रकाशन किसने किया था? तो मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ने किया था अल हिलाल अखबार का प्रकाशन। भारत छोड़ो आंदोलन, और भारत के पहले शिक्षा मंत्री भी थे। भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन का नारा दिया था गांधी जी ने। भारत की अर्थव्यवस्था किस प्रकार की है? तो भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? मिश्रित अर्थव्यवस्था है। आगे देखिए, फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार तो आप लोग सभी को पता है, गली बॉय के अभिनेता आलिया भट्ट और रणवीर सिंह को मिला था अभिनेता अभिनेत्री के लिए। तेरह अवार्ड मिले थे फिल्म फेयर अवार्ड में। आगे देखिए, प्रोटीन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? क्वास क्वासी यॉर्कर होती है प्रोटीन की कमी से। आगे देखिए, भगत सिंह ने असेंबली में किस बिल के कारण बॉम्ब फेंका था? Public safety bill and trade union dispute bill, ठीक है, पब्लिक सेफ्टी बिल के कारण उन्होंने क्या किया था? बम फेंक दिया था असेंबली में। आगे देखिए, आगे है यहाँ पे, आगे क्वेश्चन देखिएगा, मिश्रित कृषि किस प्रकार की कृषि होती है? तो फसलों के उत्पादन के साथ साथ पशुपालन भी किया जाता है, तो इस खेती को क्या बोला जाता है? मिश्रित कृषि बोला जाता है। आगे देखिएगा, मतलब फसल भी उपजा रहे हैं और पशुपालन भी कर रहे हैं, दोनों चीज़ को मिश्रित कृषि, कृषि बोला जाता है। संयुक्त राष्ट्र की कौन सी संस्था पर्यावरण जलवायु से संबंधित है? तो संयुक्त राष्ट्र, राष्ट्र की कौन सी संस्था? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण संस्था यूएनईपी। भारत में करेंसी कौन जारी करता है? तो रिजर्व बैंक जारी करता है भारत में करेंसी। आगे देखिए, पलासी के युद्ध, पलासी के युद्ध के समय भारत का गवर्नर कौन था? तो क्लाइव, क्लाइव सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ और पैंसठ से लेकर सड़सठ, इतने समय के लिए गवर्नर बने रहे थे क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव। ठीक है, पलासी के युद्ध के समय भारत का गवर्नर था वो। पलासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौसठ में हुआ था, जिसके बाद अंग्रेजों का आधिपत्य हो गया था भारत के ऊपर। नीली क्रांति का संबंध किसके साथ है? फिशिंग के साथ है। आगे देखिए, तो इतना ही क्वेश्चन थे दोस्तों। लगभग यहाँ पे मैंने 400 से ज़्यादा क्वेश्चन करवा दिए होंगे आप लोग को, ठीक है, 21 तारीख तक के क्वेश्चन को करवा दिया। कोशिश करूंगा कि और भी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप लोगों को प्रोवाइड करवा मैं। तो इसी तरह के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहा है। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.